In the question it is given that term m is equals to 1 upon n and term n is equal is equals to 1 upon m of AP. Then prove that या show that the term m into n is equals to 1. हमें ये प्रूफ करके लाना है। अब देखिए जो हमें प्रूफ करना है, अगर हम इसी का फॉर्मूला मेंशन करें और nth term का फॉर्मूला देखिए यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, किसी भी nth term का फॉर्मूला AP का जनरली हम इसी फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हैं। यहाँ पर जो टर्म होता है उसका वन माइनस हम यहाँ पे यूज़ करते हैं। अब जो क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट है कि टर्म m इंटू एन आप इक्वल्स टू प्रूफ करें, इसका मतलब ये फॉर्मूला अगर हम यहाँ पे देखें, सो टर्म एम एन जो आपको दिख रहा है a plus m n minus one into d, अगर हमें इसकी वैल्यू वन लेकर आना है तो हमारे पास ए और डी रिक्वायर्ड है जो होना चाहिए। तो चलिए हम ए और डी कैसे फाइंड करेंगे, तो हम ए और डी फाइंड करते हैं जो हमारे पास गिवन है term m one upon n और term n one upon m की हेल्प से। तो चलिए हमने देखिए यहाँ पे टर्म एम मेंशन करा है और टर्म एन, और देखिए लॉजिक वही है जो जनरल फॉर्मूला यूज़ होता है। एम के लिए यहाँ एम माइनस वन है तो एन के लिए एन माइनस वन है। अब आपको करना क्या है, आपको ये करना है कि ए और डी निकाल के लाना है, फाइंड करना है। सो देखिए आपको टर्म एम के प्लेस पर वन अपॉन एन लिखेंगे तो देखिए इसके प्लेस पर यहाँ पे हमने वन अपॉन एन लिखा है, ये वही एक्सप्रेशन है जो ये दिख रहा है सामने। और टर्म एन के प्लेस पर उसकी जो वैल्यू है वन अपॉन एम वो हमने यहाँ यूज़ करा है। तो आप देखेंगे दोनों ही एक्सप्रेशन हमें यहाँ दिख रहे हैं। अब देखिए हमने यहाँ पे यूज़ करा है एलिमिनेटिंग मेथड ए और डी निकालने के लिए। सो, इस टर्म को हम पूरा माइनस कर देते हैं, तो देखिए प्लस से माइनस से आपस में क्या हो जाएंगे, कैंसिल। और ये ना भूलें आप कि ये टर्म माइनस की हुई है नीचे वाली, दोनों के पास डी है, कॉमन निकाल लीजिए तो माइनस का एम एन हो जाएगा और माइनस का वन प्लस का हो जाएगा, और सॉल्व करेंगे तो minus one plus one cancel हो जाएगा। तो जब इस पूरे एक्सप्रेशन को आप सॉल्व करते हैं तो आपको जो मिलता है वो m n m minus n into d मिलता है। अब देखिए उसी प्रकार से one upon n as it is रहेगा, माइनस इस टर्म में है। अब देखिए इसका कॉमन डिफरेंस कैसे निकालते हैं, तो यह सामने दिख रहा है, इसका एलसीएम ले लेंगे दोनों का और ये टर्म ऊपर से नीचे आ जाएगी। तो एलसीएम लेने के बाद हम इसको कट करते हैं तो हमें जो डी मिला वो मिला वन अपॉन एन। अब आपको क्या करना है, आपके पास डी आ गया है, अब आपको कैसे भी करके ए फाइंड करना है। तो आइदर आप ये इक्वेशन यूज़ करें या तो ये इक्वेशन यूज़ करें। तो देखिए हम यहाँ पे डी निकालने के लिए, सॉरी ए निकालने के लिए हमने इस इक्वेशन का यूज़ करा है, और ये इक्वेशन अगर हम गौर से देखते हैं तो ये फर्स्ट इक्वेशन है, दिस वन, जहाँ पे डी के प्लेस पर हम डी की value one upon n substitute करेंगे।
तो देखिए जब हम d की value one upon n m substitute करते हैं और फिर इसका हमने अंदर ब्रैकेट के अंदर मल्टीप्लाई कर दिया, तो अब ध्यान दीजिएगा आप m से m कैंसिल हो जाएगा तो वन अपॉन एन बचेगा और one upon n one upon n से कैंसिल हो जाएगा। तो a प्लस ये टर्म मिलेगी, ये टर्म आप उधर शिफ्ट कर दीजिए, तो a की वैल्यू क्या मिली आपको, जो d की वैल्यू है वही a की वैल्यू है। अब आपके पास a और d दोनों सेम है और क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट थी कि आप ये फाइंड करेंगे जो हमें फाइंड करना है, दिस वन। A के प्लेस पर a की वैल्यू वन अपॉन एन एम रखा, d के प्लेस पर d की वैल्यू रखा। अब आप देखिए इस पूरे एक्सप्रेशन को हमें सॉल्व करना है, ये दोनों एक्सप्रेशन हमें वन अपॉन एन एम दे सकते हैं, हमने कॉमन निकाल दिया। तो देखिए ये तो प्रोडक्ट में था लेकिन ये इंडिविजुअल था तो यहाँ पे आपको वन लिखना पड़ेगा और एम एन माइनस वन ये एज इट इज़ है। फिर यहाँ से माइनस का वन प्लस का वन कैंसिल हो जाएगा, तो जैसे ही आप इस टर्म को इस टर्म से कैंसिल करते हैं तो अंदर आपको ये मिलेगा। अब दोनों देखिए प्रोडक्ट में हैं तो दोनों का प्रोडक्ट जब कैंसिल करेंगे तो अकेला कितना बचेगा, वन। इसका मतलब टर्म एम एन को जब आप सॉल्व करेंगे तो जो हमें एक्सप्रेशन बोला था ये निकाल के लाइए, वो हमने फाइंड कर दिया।